हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल GURUKULA में। दोस्तों, अब दोबारा आपके लिए डिक्टेशन स्टार्ट कर रहा हूँ और जो डिक्टेशन है वो मॉर्निंग में नौ बजे आपको मिल जाएगी GURUKULA चैनल के ऊपर। और दोस्तों, ये जो डिक्टेशन है वो अस्सी शब्द प्रति मिनट की होगी और इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी और डिक्टेशन स्टार्ट होती है पाँच सेकंड बाद। संसद के बजट सत्र का दूसरा भाग बिना कामकाज यूँ ही बीत गया विराम। इस दौरान अगर कुछ हुआ तो वो था हंगामा और बहिर्गमन विराम। इक्कीस दिन के दौरान लगा मानो संसद चलाने में किसी की रुचि ही नहीं थी विराम। सरकार पर दबाव बनाने के लिए विपक्ष हल्ला मचाता रहा तो कुछ मौकों पर विपक्ष को घेरने के लिए पर्दे के पीछे से सरकार के सहयोगी दलों ने शोर मचाया विराम। नतीजा सामने है विराम। ओबीसी और तीन तलाक जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर बहस हो ही नहीं पाई विराम। पंजाब नेशनल बैंक घोटाला कॉमा आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा देने और कावेरी प्रबंधन बोर्ड के गठन की मांग को लेकर ऐसा हंगामा बरपा कि सदन चल ही नहीं पाया विराम। संसद होती है चर्चा के लिए विराम। पीएनबी कर्ज घोटाले पर चर्चा क्या नहीं होनी चाहिए थी? पक्ष विपक्ष की सार्थक बहस से कुछ ऐसा रास्ता निकल सकता था जो देश के लिए मददगार होता विराम। कावेरी और आंध्र प्रदेश के मुद्दे पर भी बहस होती तो अच्छा रहता विराम। हंगामा किसी समस्या का समाधान नहीं हो सकता विराम। पिछले एक दशक से संसद सिर्फ दिखावे का केंद्र बनता जा रहा है विराम। बिना बहस महत्वपूर्ण विधेयक हंगामे के बीच पारित कराने की खानापूर्ति बढ़ती जा रही है। विराम। संसद परिसर में स्थित गांधी जी की प्रतिमा के सामने काली पट्टी लेकर विरोध जताने वाले सांसदों को लगता है जनता की रत्ती भर भी परवाह नहीं रह गई। विराम। देश समस्याओं के जंजाल में उलझा है, लेकिन उसे सुलझाने की चिंता किसी को नहीं। विराम। विपक्ष संसद नहीं चलने देना चाहता था तो उसे चलाने के लिए सत्ता पक्ष ने क्या किया? विधायी कार्य संपादित करने की जिम्मेदारी उस पर अधिक है। विराम। संसद चलाने पर हर मिनट लगभग तीन लाख रुपए का खर्चा आता है। विराम। यानी दिन में छः घंटे भी चले तो लगभग दस करोड़ रुपए का खर्च प्रतिदिन। विराम। इक्कीस दिन का खर्च हुआ दो सौ करोड़ रुपए। विराम। ये पैसा है तो जनता का ही। विराम। सांसदों को कोई हक नहीं कि वे जनता के पैसे को यूं अपने अहम के टकराव पर खर्च करें। विराम। सत्तारूढ़ दल के सांसदों ने बजट के दूसरे सत्र के वेतन भत्ते न लेने को फैसला किया है। विराम। हालांकि सुब्रमण्यम स्वामी ने इस फैसले को यह कहकर विरोध किया कि मैं तो उपस्थित रहा कॉमा फिर क्यों वेतन न लूं, लेकिन इससे वे अपनी जिम्मेदारी पूरी न कर पाने के आरोपों से बरी नहीं हो सकते। विराम। संसद की मर्यादा बनाए रखना दोनों पक्षों का दायित्व है। विराम। इसे राजनीति का अखाड़ा बनाने की कोशिशों से लोकतंत्र कमजोर होगा कॉमा जो किसी के हित में नहीं होगा। विराम। दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी ये डिक्टेशन अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को डिक्टेशन कैसी लगी। थैंक यू दोस्तों।